तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Total Learning पर। हाँ, स्वागत है आप सबका। आप सभी को गुड आफ्टरनून, आप सभी को जय हिंद जय भारत। चलिए, हाँ, आज हम लोग जो है अपना क्लास फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं। थोड़ा बीच में डिस्टर्बेंस हो गया था, लेकिन अब हमारा क्लास धीरे धीरे कंटिन्यू ही चलेगा। हाँ, तो बहुत दिन के बाद मिले हैं। चलिए, आज हम लोग अपना फिर से अपना जीके का क्लास कंटिन्यू करेंगे इसी टाइम, इसी समय और आफ्टरनून में। सभी को गुड आफ्टरनून। सभी लोग तैयार हो जाइए क्वेश्चंस करने के लिए। सभी लोग रेडी होकर आए हैं ना? सभी लोग तैयार हैं? बहुत ही बढ़िया। सभी लोग एक बार कमेंट में दे दीजिए, सभी लोग रेडी हैं? क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए। चलिए, समय ना बर्बाद करते हुए हम आशा करते हैं आप सभी के सभी लोग अच्छे होंगे। चलिए, अच्छे हैं तो चलिए तैयार हो जाइए और कमेंट में भी लिख दीजिए रेडी हैं तो हम लोग बढ़ते हैं सवाल की ओर। सवाल हमारा जो है सबसे पहले बढ़ेंगे आपकी इच्छा पर। पहला सवाल, पहला सवाल ये क्या कहता है दोस्त? पहला सवाल कहता है कि कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? जो कुचिनिरी, जो कुचिपुड़ी जो डांस फॉर्म है वो किस राज्य में, किस राज्य में सबसे फेमस लोक नृत्य, लोक नृत्य है? किस राज्य का? कर्नाटक, केरल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश। पहला का सवाल का जवाब दे दो प्यारे दोस्तों, एकदम कमेंट भर दो, कमेंट सेक्शन छोड़ना नहीं है खाली, एकदम भरते जाओ। जितने भी बच्चे जुड़े हैं सभी लोग कमेंट सेक्शन को छोड़े नहीं, एकदम कमेंट सेक्शन को भरते जाएं, भरते जाएं, एकदम नहीं छोड़े। क्या हो जाएगा प्यारे दोस्तों? केरल हो जाएगा, कर्नाटक हो जाएगा, उड़ीसा हो जाएगा या फिर आंध्र प्रदेश हो जाएगा। तो सही उत्तर सभी दोस्तों की तरफ से आ रहा है ऑप्शन नंबर डी, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा option number D, Andhra Pradesh. Kuchipudi किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आंध्र प्रदेश का है। किस राज्य का? आंध्र प्रदेश का। चलिए अगला सवाल जो है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वराज पार्टी का गठन, स्वराज पार्टी का गठन किस आंदोलन की असफलता के बाद हुआ था? स्वराज पार्टी का स्थापना हुआ था, लेकिन किस आंदोलन की असफलता के बाद? असहयोग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। ये सवाल का जवाब आप सबको देना चाहिए कि ये पहले भी हमारे द्वारा इस YouTube चैनल पर करवाया गया है, तो ये शायद रिपीटेड सवाल है, तो आपको तो बताना ही चाहिए। सभी बच्चों को इसका सही उत्तर देना चाहिए, गलत तो किसी को नहीं देना चाहिए। चलिए, तो इस सवाल का सही उत्तर दीजिए, कमेंट बॉक्स खाली नहीं, एकदम भर देना है, भर देना है। और इस सवाल का जो सही उत्तर होने वाला है दोस्त, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असहयोग आंदोलन।
ये आपको पता था, जब रॉलेट एक्ट आया था तो इसी कानून के विरोध में जलियांवाला बाग हुआ था। जलियांवाला बाग के बाद ही गांधी जी ने 1920 में असहयोग आंदोलन चलाया था, जो 1922 में चला। स्थगित होने का कारण था चौरी चौरा हत्याकांड, ये आपको भी पता है, जो गोरखपुर में घटी थी। चौरी चौरा हत्याकांड, जिसमें 21 सिपाही एक थानेदार को जला दिया गया था, जिसके कारण हिंसा का रूप ले लिया 1922 में गोरखपुर में, इसीलिए उन्होंने स्थगित कर दिया। उसके बाद स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी 1923 में, इसी की असफलता के बाद। चलिए अगला सवाल, तीसरा नंबर है आपका, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा किस देश के संविधान से लिया गया है? जो हमारे यहाँ एकल नागरिकता है वह किस देश के संविधान से लिया गया है दोस्त? अमेरिका से, आयरलैंड से, ब्रिटेन से, कनाडा से। बता दो तो एकल नागरिकता हमने किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से? क्या बताओ, उत्तर बताओ। कमेंट बॉक्स का एकदम नहीं खाली छोड़ना, एकदम खाली नहीं, एकदम कमेंट को भर देना, एकदम कमेंट को। चलिए तो क्या हो जाएगा दोस्त? बहुत ही बहुत ही सही उत्तर आ रहा है आप लोगों का। इस सवाल का जो सही उत्तर होने वाला है वो होने वाला है आपका ब्रिटेन। क्या होने वाला है? ब्रिटेन। देखो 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 देखो, अभी सिलेक्ट ही नहीं किया हमने, सिलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद आंसर लिखते हैं ब्रिटेन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट उत्तर होगा। ए नहीं होगा बाबू, अमेरिका नहीं होगा, अमेरिका में दोहरी नागरिकता चलती है, आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। चलिए next question, option number, question number four. Question number four ये कहता है कि भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन के नेताओं को गिरफ्तार करने हेतु ब्रिटिश सरकार द्वारा चलाया गया ऑपरेशन क्या था? यानी आपको पता है हमारे यहाँ भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू हुआ, 1942 में। 1942 में हमारे यहाँ भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। इसके तहत अंग्रेज लोग चाहते थे कि इसको दबाया जाए, तो बड़े-बड़े नेताओं को ये लोग गिरफ्तार कर रहे थे। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी यही किया था, विद्रोह को दबाने के लिए। 1942 में भी ये लोग यही चाहते थे, तो इन्होंने एक ऑपरेशन चलाया था जिसके तहत बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर रहे थे। उसमें महात्मा गांधी भी शामिल थे, कई बड़े नेता शामिल थे। उसमें से ये जो ऑपरेशन था कौन था? Operation rinderpest, operation zero hour, operation thunderbolt या ऑपरेशन ब्लू स्टार। किसके तहत बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार किया जाता था? गिरफ्तार करने से कोई फायदा हुआ नहीं, क्योंकि ये इतनी बड़ी हो गई थी कि लोगों ने ये लोगों के बीच रुका ही नहीं और ये बढ़ता चला गया और धीरे-धीरे हम लोग आज़ादी की ओर बढ़ते चले गए। हम्म, ये थमा नहीं, ये आंदोलन थमा नहीं, ये आखिरी सबसे बड़ा आंदोलन था।
चलिए उत्तर बताइए। बहुत ही बढ़िया, कमेंट में एकदम नहीं छोड़ना, एकदम कमेंट भर दो। क्या हो जाएगा दोस्त, क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही उत्तर एकदम सही आपका option number B, operation zero hour. Operation zero hour के तहत जितने भी नेताओं को गिरफ्तार किया गया था उन्हें, सॉरी, जितने भी नेताओं को किस ऑपरेशन के तहत गिरफ्तार किया, तो ऑपरेशन जीरो आवर के तहत इन्हें गिरफ्तार किया गया। चलिए अगला सवाल है हमारा, सवाल नंबर है, सवाल नंबर आ, बढ़ते हैं अगले सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा नंबर। पांचवा नंबर है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के तहत मौलिक अधिकारों की संख्या सात से छह कर दी गई? बताइए। प्रथम संविधान संशोधन, चौबीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन या फिर चालीसवां संविधान संशोधन। हमारे यहाँ संविधान संशोधन कर मौलिक अधिकार लाया गया, सॉरी मौलिक अधिकार जब संविधान बना था तब आया था, तो मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स, ये हमने यूएसए से लिया था, ये आपको पता होगा। तो इसमें सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन अभी प्रेजेंट में बात की जाए तो इसको में छह मौलिक अधिकार है। एक मौलिक अधिकार संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है, लेकिन किसके तहत हटाया गया ये आप बता सकते हैं? ऑप्शन आपके सामने है, उत्तर बता दो क्या है। प्रारंभ में हमारे पास सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन अभी कितने हैं? अभी छह है हमारे पास। तो कौन से संशोधन करके इसे हटाया गया था? बहुत ही बढ़िया, एकदम अप्रतिम उत्तर है आप सभी का। बयालीसवां गलत, बयालीसवां नहीं रहेगा था, चौवालीसवां, चौवालीसवां संविधान संशोधन के तहत इसे हटाया गया था 1978 में, और इसे कानूनी अधिकार में डाल दिया गया था, आपको पता है ना। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, question number six. Question number six ये कहता है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सवाल है आपका, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ऑप्शन है आपका जनसेवा यानी जनता की सेवा के लिए, पत्रकारिता के लिए, साहित्य के लिए, या इनमें से सभी में ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। चलिए आप लोग इसका सवाल का उत्तर दीजिए और फटाफट अपने कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर लिखे। क्या होगा, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? चलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, जनसेवा, पत्रकारिता, साहित्य, इनमें से सभी। फटाफट इसका जवाब दो, क्या हो जाएगा इसका उत्तर? ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, नहीं, ऑप्शन नंबर बी ये भी नहीं, ऑप्शन नंबर सी, ये तीनों क्षेत्र में दिया जाता है, इसीलिए हो जाएगा आपका उपयुक्त में से सभी, यानी सभी में यह पुरस्कार दिया जाता है, जनसेवा में भी, पत्रकारिता में भी और साहित्य के क्षेत्र में भी यह पुरस्कार दिया जाता है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर सात।
सवाल नंबर सात है, दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया? यानी हमारे यहाँ दिल्ली में दिल्ली सल्तनत चल रही थी मुगल मेडिवल मेडिवल पीरियड में, तो उसमें दिल्ली सल्तनत में कई वंश आए। सबसे पहले आए थे हमारे यहाँ स्लेव डायनेस्टी के लोग, उसके बाद सबसे लास्ट जो था वो था लोधी डायनेस्टी के लोग। उसके बीच तीन, बहुत तीन चार वंश, पांच वंश आए, तो उसमें से सबसे छोटा जो वंश का पीरियड था, सबसे कम समय तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किसने किया, ये आपसे पूछा जा रहा है। तुगलक वंश, सैयद वंश, खिलजी वंश या फिर लोधी वंश। चलो बताओ क्या हो जाएगा? तुगलक, सैयद, लोधी, खिलजी। बहुत ही बढ़िया दोस्त, उत्तर तो देते जाओ इसका। उत्तर बताओ, उत्तर, उत्तर बताओ, उत्तर क्या हो जाएगा इसका? उत्तर हो जाएगा आप लोगों की इच्छा से, उत्तर हो जाएगा खिलजी डायनेस्टी। क्या हो जाएगा? खिलजी। जो जो बच्चे तुगलक बता रहे हैं उन सभी का गलत है। तुगलक सबसे लंबा चला और सबसे छोटा था हमारा खिलजी भाई साहब का काल। खिलजी भाई साहब आए 1290 में आए और 1320 में अपना बोरिया बिस्तर बांधकर खत्म हो गए। बोरिया 1290 में आया, 1320 में बोरिया बिस्तर बांध कर खत्म। उसके बाद आए हमारे यहाँ तुगलकवासी लोग। तुगलकवासी 1320 में आया और 1414 तक इन्होंने राज किया और 1414 में ये भी बोरिया बिस्तर बांध के निकल पड़े। यानी कम समय तक आए खिलजी भाई लोग और लंबे समय तक अगर कोई पूछेगा तो तुगलक भाई लोग आए थे, तुगलक वंश के लोग आए थे, खिलजी वंश के लोग सबसे कम पीरियड तक। चलिए अगले सवाल, सवाल नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण काल में आदि मानव मनोरंजन का साधन कैसे करता था? जुआ खेलता था बाबू, जुआ खेलता था। ताश पत्ता जानते हो ना, ताश पत्ता, जुआ जानते हो ना, जुआ, जुआ हो जाया, संगीत हो गया, घुड़सवारी हो गया, शिकार हो गया। जैसे आज के बच्चे, आज के लोग क्या करते हैं, Instagram, Facebook, WhatsApp, Snapchat, Twitter account, YouTube, क्या फलाना ढेकाला, एम एक्स एक्स, टकाटक, क्या क्या ऐप है भाई, वो सब चलाती हैं। स्नैपचैट चलाती है, फिल्टर लगा लगा के सब रील्स बनाता है मनोरंजन के लिए। पार्क, कितने लोग पार्क में घूमते हैं मनोरंजन के लिए, कोई सड़क पे घूमता है, कोई कुछ करता है। आजकल तो मनोरंजन के बहुत साधन है, है कि नहीं? लेकिन पहले ऐसे नहीं था। पहले ये बहुत ही पुराना काल है जब आदमी दम आदि मानव था, एकदम आदि मानव। तो मनोरंजन के लिए क्या करता था? जुआ खेलने के लिए पत्ती चाहिए, पत्ती तो होबे नहीं करता था, तो जुआ कहाँ से खेलेगा? तो इसमें क्या करता था लोग, बैठे बैठे शिकार कर देता, शिकारे कर करके मनोरंजन करता था। सवाल क्या हो जाएगा इसका उत्तर सही, शिकार। यानी शिकार करके ये लोग अपना मनोरंजन करते थे। कर मनोरंजन भी है, खाए पिए, जीवन में इन लोगों को मौज था, खाए पिए और जहां खाए वहीं सो गए। जहां पेड़ पे खाए, पेड़ के नीचे मर्डर किए तो पेड़ के नीचे शिकार किए, पेड़ के नीचे ही खाएंगे, पेड़ के नीचे सो जाएंगे। हमारे यहाँ क्या है, जहाँ खाए वहां सो जाते हैं। गए ठेला पे खाने, कुछ बाहर गए स्ट्रीट फूड खाए, वहीं पे सो जाते हैं। उसके लिए हमको घर पे थके हुए घर पे आएंगे, उसके बाद सोएंगे।
तो जीवन तो ये लोग अच्छे से जी रहे थे ना, मजा से एकदम जीवन मजा, कोई कष्ट नहीं, ना कमाने का, ना सोचने का, ना क्या करना है जीवन में। आज के लोगों को बहुत ही कुछ है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर नौ। सवाल नंबर नौ ये कहता है, निम्नलिखित में से कौन सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है? ध्यान से पढ़िएगा, दूसरा सबसे बड़ा ग्रह, यूरेनस, शनि, बृहस्पति, नेपच्यून। इंग्लिश में लिख दें, इंग्लिश में लिख देते हैं, यूरेनस तो है ही, सैटर्न बोलते हैं इसको बच्चा, नेपच्यून तो इंग्लिश में लिखा है, इंग्लिश में भी हिंदी में भी सेम ही होता है। बृहस्पति को बाबू जुपिटर बोलते हैं। तो बताओ नौ नंबर सवाल का उत्तर क्या होगा? सही उत्तर नौ नंबर सवाल का सही उत्तर क्या होगा दोस्त? फटाफट देख के बताओ, नौ नंबर का क्या होगा? हाँ, जिन जिन बच्चों का ऑप्शन नंबर सी आ रहा है वो ऑप्शन गलत है। बृहस्पति नहीं होगा बच्चा, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट नहीं दूसरा है, तो दूसरा हमारे भाई साहब हो जाएंगे शनि भाई साहब। क्या हो जाएंगे? शनि भाई साहब हमारे दूसरे सबसे बड़े प्लैनेट है। अगर आपसे कोई पहला पूछता है तो बताइए जुपिटर, समझे? या कमेंट बॉक्स को खाली नहीं छोड़ना है एकदम, और फटाफट इस वीडियो को सभी लोग लाइक कर दे अगर आप सभी को अच्छा लग रहा है तो। हाँ, सभी लोग लाइक करते जाइए, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के भी शेयर भी करते चलिए। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर दस, सौर मंडल, सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? अब आते हैं हमारे सौर मंडल है, सौर मंडल में कुल आठ प्लैनेट है, जिसमें से सबसे गर्म प्लैनेट कौन है? हॉटेस्ट कौन है? हॉटेस्ट, एकदम हॉटेस्ट प्लैनेट आपके सामने है बृहस्पति। बृहस्पति को हम लोग जुपिटर बोलते हैं, बुध को हम लोग मरकरी बोलते हैं, शुक्र को हम लोग वेनस बोलते हैं, यूरेनस को तो यूरेनस ही बोलते हैं। चलिए, हाँ सही जवाब, सही जवाब दे रहे, एकदम कमेंट खाली नहीं छोड़ो, एकदम सभी बच्चे जवाब देंगे, प्यार से इसका जवाब देंगे, एकदम प्यार से भरपूर से। चलिए इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी नहीं, ऑप्शन नंबर बी तो होगा ही नहीं, नजदीक तो है लेकिन ये सबसे गर्म नहीं है। गर्म जो है सबसे वो हमारा है वेनस भाई साहब। अब उसको प्रूफ भी किया जाए वेनस क्यों गर्म है, क्योंकि वेनस के पास एटमॉस्फेयर है और एटमॉस्फेयर में इसके यहां पाया जाता है सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड। ये बहुत आपको पता होगा, ये गैस क्या करता है, अपने ओर गर्म सूर्य की किरणों को पूरी तरह से अवशोषित कर लेता है। क्या कर लेता है? एकदम अवशोषित कर लेता है। अवशोषित करने के कारण इसका जो सतह है वो पूरी तरह से गर्म हो जाता है और गर्म होने के कारण यह सबसे गर्म प्लैनेट भी होता है और ये हमको चमकीला भी प्रतीत होता है। इसीलिए इसको हम लोग मॉर्निंग स्टार यानी कि भोर का तारा इवनिंग स्टार यानी कि साँझ का तारा, और साथ ही साथ इसको सिस्टर ऑफ अर्थ भी कहते हैं, ये आपको पता होगा। इसके कोई भी इसका सैटेलाइट नहीं है, कोई इसका जोड़ा पारी जीवन के में इसका कोई साथ देने वाला कोई भी इसका सैटेलाइट नहीं है, आपको भी ये भी पता होना चाहिए। और ये आपको पता होगा हाल फिलहाल में एक घटना घटी थी, चंद्रमा के नीचे वो, अ, दिख रहा था, तो लोगों को लग रहा था ये अद्भुत है, अद्भुत है, लोग इसके स्टोरी लगा रहे थे, सारे जगह सोशल मीडिया पर ये फैल रहा था। लेकिन वो असल में था क्या? वो असल में ये हमारे भाई साहब थे, ये शुक्र भाई साहब ही थे जो आप लोगों को दिख रहे थे। वो शुक्र भाई साहब ही है जो मून के नीचे दिख रहे थे, आराम से दिख रहे थे, जिनको प्यार मोहब्बत की निशानी समझ के लोग स्टोरी लगा रहे थे। अद्भुत संरचना वो क्या थी? वो शुक्र ग्रह ही था जो हमें दिखा था। चलिए अगले सवाल ग्यारह नंबर सवाल की ओर बढ़ते हैं। भारत का सिलिकॉन घाटी कहाँ स्थित है? भारत की सिलिकॉन वैली, सिलिकॉन वैली इसको बोलते हैं, सिलिकॉन वैली जो है वो कहाँ स्थित है? घाटी भी हिंदी में, हैदराबाद में बच्चा, श्रीनगर में है, देहरादून में है या फिर बेंगलुरु में है? चलो बता दे जाओ फटाफट, कहाँ पर है ये हमारा? श्रीनगर, हैदराबाद, देहरादून, बेंगलुरु। क्या हो जाएगा? भारत की सिलिकॉन घाटी कहाँ स्थित है? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सही उत्तर आप सभी का एकदम कमेंट बॉक्स दम खाली नहीं छोड़ना, सभी लड़के लड़के इसका जवाब देंगे, एकदम एकदम नहीं खाली छोड़ना है, कमेंट बॉक्स को एकदम फिल कर दो। चलिए तो इस सवाल का आपका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Bengaluru. Bengaluru में क्या होता है? सिलिकॉन वैली स्थित है हमारे भारत की। चलिए अगला सवाल है बाईसवां नंबर, सॉरी बारहवां नंबर सवाल, विश्व ओजोन दिवस, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन परत के बारे में आप सुने होंगे, ओजोन लेयर, ओजोन लेयर क्या करती है? जो भी सन से इन्फेक्टेड रे या फिर हिंदी में बोले तो परावैगनी किरणें जो भी आती है उसको वो अवशोषित कर लेती है और हमारे ओर नहीं पहुँचने देती है। अगर वो हमारे यहाँ डायरेक्ट आएगी तो हमारे यहाँ बहुत सारी बीमारियाँ होंगी, लोग कैंसर होगा, कोई कुछ बीमारियाँ होगी, लोग पीड़ित रहेंगे और हमारे लिए नुकसान है और फिर जीवन हमारे लिए मुमकिन हो जाएगा, नामुमकिन जैसा शब्द हो जाएगा। तो इसीलिए ओजोन लेयर रहना बहुत ही ज़रूरी है। आपने कभी सुना होगा ओजोन लेयर डैमेज हो रहा है, ओजोन लेयर पतली हो रही है, ओजोन लेयर में छिद्र हो रहा है, तो वो कारण क्या है? वह कारण होता है हमारे द्वारा छोड़ी गई सीएफसी गैस, जिसको हम लोग क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहते हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है उसको डैमेज करती है, जो हमारे एसी से आती है, कूलर से, अ, कूलर बोल रहे, एसी से आती है, फ्रिज से जो गैस निकलती है वो सबसे डैमेज होती है। इसीलिए लोगों को जागरूक करने के लिए इस दिवस मनाया जाता है, जो किस दिन मनाया जाता है? 18 दिवस, सोलह सित-, सॉरी, 18 सितंबर, 16 सितंबर, 12 मार्च, 10 मार्च। चलो इस सवाल का जवाब देते जाओ, क्या हो जाएगा दोस्त?
क्या हो जाएगा? तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। 18 सितंबर गलत है, 18 सितंबर, 18 नहीं 16 सितंबर, क्योंकि सितंबर में ही होता है, लेकिन किस दिन? 16 को होता है। ये 16 को मनाया जाता है बाबू विश्व ओजोन दिवस। किसके कारण ओजोन लेयर डैमेज होती है? तो सीएफसी के कारण, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो सब लोग छोड़ते हो अपने घर से, फ्रिज की गैस, एसी की गैस। चलिए अगला सवाल, राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? यानी सबसे पहले हमारे यहाँ जन गण मन अधिनायक की जया है, जिसको रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है, उसको कब गाया गया था सबसे पहली बार? 24 जनवरी 1947, 26 जनवरी 1950, 27 दिसंबर 1911, 15 अगस्त 1915। बताओ क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्त? जवाब तो देते जाओ, क्या हो जाएगा? अरे वाह वाह, एकदम उत्तर आ रहा है आप लोग का सही, बहुत ही बढ़िया पढ़ रहे हो। पंद्रह होने वाला ही नहीं है, पंद्रह अगस्त होगा ही नहीं, चौबीस जनवरी भी नहीं होगा बच्चा, छब्बीस जनवरी भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जी, सत्ताईस सितंबर 1911 को रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा हुआ जन गण मन, जिसको बावन सेकंड के अंदर गाया जाता है, ये गाया गया था 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में। कहाँ गाया गया था? कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। ये भी याद रखना, कहाँ? कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। याद है आपको, जन गण मन लिखने वाले रविंद्रनाथ टैगोर। और इसको संविधान सभा ने कब अपनाया था? जिसके कैबिनेट मिशन के तहत इसकी स्थापना हुई थी ना, कब अपनाया था संविधान सभा ने इसको? 24 जनवरी 1950 को अपनाया था, याद है? चलिए अगला सवाल है हमारा चौदहवां नंबर सवाल। चौदहवां नंबर सवाल है, भारतीय योजना आयोग, भारतीय योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1945, 1950, 1958, 1962। जो भारतीय योजना आयोग है, आपको पता होना चाहिए, योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? चलो इस सवाल का उत्तर दे जाओ। कमेंट बॉक्स को खाली ना छोड़े, सभी बच्चे आलसी ना बने, सभी लोग अपनी नींद खोले और इसका जवाब दे। दोपहर का समय, इसका मतलब सो मत जाना तकिया लगा के। दोपहर का समय सो जाते हो बहुत जल्दी, सब थके रखते हो, दोपहर में नींद भी, थका भी नहीं रहेगा फिर भी सुबह में नींद, दोपहर में नींद आती है सबको। क्यों? क्योंकि गर्मी है, गर्मी में ज्यादा लोग आलसी लोग हैं ना, ये लोग गर्मी में सोएगा ही सोएगा, दोपहर में दिन भर सोया रहेगा, दोपहर में खूब सुतेगा।
चाहे लड़के हो चाहे लड़कियां, दोपहर में सोने का मजा सबको उठाता है। गर्मी में जो दोपहर में सोने का मजा है वो आनंद कभी नहीं आता है, ठंड में भी नहीं मिलती है। दोपहर में सोने का मजा गर्मी में भी है। <laughs> तो किस दिन, किस दिन वो योजना आयोग की स्थापना हुई थी? क्या सवाल आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। 1950 में इसको स्थापित किया गया था। कब किया गया था योजना आयोग को स्थापित दोस्त? 1950 में किया गया था। लेकिन 1950 में इसकी स्थापना हुई, लेकिन 2014 में इसे समाप्त कर दिया गया और समाप्त करके इसी के जगह पर लाया गया नीति आयोग। और इसके अध्यक्ष तो आपको पता ही है, हमारे देश के पीएम होते हैं, यानी प्राइम मिनिस्टर होते हैं। चलिए, तो नीति आयोग को लाया गया कब? 2014 में इसको समाप्त करके योजना आयोग के जगह पर लाया गया नीति आयोग, जिसके अध्यक्ष होते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री जी। अभी कौन? तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी। अगला सवाल, सात पहाड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? सात पहाड़ी, सात पहाड़ी सुना होगा नाम, नाम तो सुना ही होगे। रोम, काठमांडू, बैंकॉक, न्यूयॉर्क। सात पहाड़ियों का शहर हम लोग किसे कहते हैं दोस्त? प्यारे दोस्तों, इसका जवाब आप लोग दीजिए, सभी दोस्त लोग इसका जवाब देंगे, क्या हो जाएगा? सात पहाड़ियों का शहर। कमेंट को एकदम नहीं खाली छोड़े, एकदम कमेंट को लिखते जाए और एकदम कमेंट को एकदम ना छोड़े, एकदम सभी का जवाब देना आप लोग, सभी क्वेश्चंस का जवाब देना है। रोम हो जाएगा, काठमांडू हो जाएगा, बैंकॉक हो जाएगा, न्यूयॉर्क हो जाएगा, बताओ क्या हो जाएगा दोस्त? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, काठमांडू नहीं, रोम में। काठमांडू नहीं होगा बच्चा, बी नहीं होगा। आप लोग क्या काठमांडू पहाड़ देख के काठमांडू याद आ गया? नहीं, रोम को कहा जाता है सात पहाड़ियों का शहर। चलिए अगला सवाल है हमारा सोलवा नंबर, किस स्थान पर भगवान महावीर की मृत्यु हुई थी? यानी किस जगह पर भगवान महावीर की मृत्यु हुई थी? महावीर का तो सब कोई जन्म जानता है, हमने पूछा है आपसे मृत्यु। मृत्यु आप बता दीजिए, कुशीनगर, वैशाली, राजगृह, पावापुरी। किन, कितने लोगों का घर होगा ये पावापुरी में? किस स्थान पर महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी? भगवान महावीर। क्या क्या आप दोस्तों, बहुत ही बढ़िया, एकदम कमेंट एकदम नहीं छोड़ना, एकदम कमेंट को, साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक करते चलिए, सभी लोग वीडियो को लाइक करते चलेंगे और वीडियो को शेयर भी अपने दोस्तों की तरफ कर दीजिए। चलिए, कुशीनगर, वैशाली, राजगिरी या पावापुरी, क्या हो जाएगा दोस्त? इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नहीं, ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा। जन्म है वो वैशाली के कुंडल ग्राम में उनका जन्म हुआ था, पावापुरी में उनकी मृत्यु हुई थी, जो कि हमारे राजगीर में पड़ता है। राजगीर जाओ और शीशा वाला ब्रिज घूमो और मजा उठाओ, पावापुरी जाओ, वहीं पे उनकी क्या हुई थी? मृत्यु हुई थी।
चलिए, अपने शरीर को त्यागा था उन्होंने पावापुरी में। सत्रह सितंबर, सत्रह नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद के मामले को संदर्भित किया जाता है। मान लीजिए राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है, उसमें कोई भी अड़चन या कोई भी विवाद आता है तो उसके लिए हमको कहाँ जाना पड़ेगा? मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पास, सर्वोच्च न्यायालय के पास, या फिर संसद के पास, यानी सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट, या फिर इनमें से किसी के पास, नन ऑफ दीज, या फिर मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पास। इस सवाल का जवाब आप लोग दीजिए। सत्रह नंबर सवाल का क्या हो जाएगा? सत्रह नंबर सवाल का जवाब दे दो दोस्त, क्या हो जाएगा? हाँ, एकदम सही जा रहे हो, एकदम सही जा रहे हो आप सभी। संसद के पास, इतना मारेंगे ना संसद, संसद होगा। सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे तो इसका क्या होगा फैसला। जितने भी विवाद होंगे राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित, वो सभी फैसले कहां लिए जाएंगे? राष्ट्रपति के सर्वोच्च न्यायालय में। सभी के राष्ट्रपति से जुड़े मामले सर्वोच्च न्यायालय में जुड़ ले जाएंगे, विवाद में जो चुनाव में होते हैं। चलिए अगला सवाल, भारत के साथ व्यापार करने वाला प्रथम यूरोपीय कंपनी कौन था? बहुत ही आसान सवाल है। हॉलैंड वासी, ब्रिटिश वासी, फ्रांसीसी, पुर्तगाल। इस सवाल का तो सवाल का जवाब आप सभी लोगों को देना चाहिए, एकदम सही सही देना चाहिए, एकदम गलत नहीं, एकदम सही दोगे, सबको सब सही दोगे। हॉलैंड वासी, फ्रांसीसी, ब्रिटेन या पुर्तगाल, बता दो ये यार, सभी दोस्त लोग बता दो क्या हो जाएगा इसका, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा बताओ। हॉलैंड वासी, ब्रिटिश वासी, क्या हो जाएगा दोस्त? हाँ, इसका तो सभी लोग जानते हैं कि इस सवाल का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा option number, option number, option number हो जाएगा डी, पुर्तगाल वासी। सबसे पहले पुर्तगाली लोगों के साथ हमने व्यापार शुरू किया था, ये आपको पता होगा। सबसे पहला पुर्तगाली आया था वास्को डिगामा 1498 में केप ऑफ गुड होप मार्ग होते हुए। चलिए अगला सवाल है आपका उन्नीसवां नंबर सवाल, ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? ब्रह्म समाज 1828, 1928, 1825 या फिर अठारह सौ उनतीस। ब्रह्म समाज जो है, ये ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? आपको पता है ब्रह्म समाज की स्थापना करने वाले कौन थे? राजा राम मोहन राय। इन्हीं के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। पता है ना आपको ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने, जिन्होंने सती प्रथा को भी समाप्त किया था। लेकिन ये ब्रह्म समाज बना कब? तो इस सवाल का जो सही उत्तर होगा, जिन जिन लोगों का ऑप्शन नंबर आ रहा है अठारह सौ उनतीस, वो गलत है बच्चा। अठारह सौ उनतीस में उन्होंने सती प्रथा को समाप्त किया था।
कब लाया गया इसको? 1828 में इसकी स्थापना हुई थी। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828। अगला सवाल है हमारा बीसवां नंबर सवाल। बीसवां नंबर सवाल जो है वो है संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? प्रथम बैठक संविधान सभा की कब हुई थी? कब हुई थी दोस्त? 9 जुलाई 1946, 9 दिसंबर 1946, 11 दिसंबर 1946, 13 दिसंबर 1946। जो हमारे यहाँ संविधान असेंबली बनी थी उसका स्थाप सॉरी बैठक कब हुआ था? चलो बता दो, सवाल का जवाब दो। हाँ बहुत ही बढ़िया, एकदम कमेंट बॉक्स को ना छोड़े, एकदम भरते जाए। तो इस सवाल का आप लोग सही उत्तर जो बता रहे हैं वो बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए। क्या ऑप्शन नंबर ए है? नहीं, क्योंकि ये स्थापना हुआ था, स्थापना बैठक हुई थी हमारी पहली 9 दिसंबर 1946 को। कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को इसकी पहली बैठक हुई थी, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। चलिए अगला सवाल है 21वां नंबर सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? गदर पार्टी जो है हमारे यहाँ कब स्टैब्लिश हुई थी? 1913 में, 1914 में, 1912 में, 1910 में। बताओ इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? 13 होगा, 14 होगा, 12 होगा कि 10 होगा? हाँ एकदम सही उत्तर आ रहा है आप सभी के बीच से, एकदम सही उत्तर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तेरह, एकदम सही जवाब 1913। 1913 में किसके द्वारा किया गया? तो लाला जी, लाला हरदयाल के द्वारा। एक लाला हरदयाल थे, इन्हीं के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। किसकी स्थापना की गई थी? गदर पार्टी की। अगला सवाल है 22वां नंबर सवाल, मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? मनुज मजदूर दिवस मनाया जाता है, ये तो हाल ही में मनाया गया, आप सभी को पता भी होगा। मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? 26 जनवरी, 21 जून, 2 अक्टूबर, 1 मई को। बताओ, 1 मई, 26 जनवरी, 2 अक्टूबर, किस दिन? बाईसवा, बाईसवा बता दो। बहुत ही बढ़िया, इस सवाल का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जवाब तो सबका आना चाहिए क्योंकि ये हाल हाल में ये हुआ है 1 मई। 1 मई को मनाया जाता है मजदूर दिवस। ये आप लोगों को ही पता होगा मजदूर दिवस कब मनाया जाता है दोस्त? 1 मई को मनाया जाता है। तो अगला सवाल है हमारा 23वां नंबर सवाल। 23वें नंबर सवाल की ओर बढ़ते हैं। ओजोन परत क्या है? ओजोन परत मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? ओजोन लेयर का नाम सुने होंगे, अभी थोड़ा देर पहले भी बताया। ओजोन लेयर जो है हमको प्रोटेक्ट करती है पराबैंगनी किरणों से, इन्फेक्टेड जो सन से इन्फ्लेक्टेड रे आती है, समताप मंडल में है, मध्य मंडल में है, आयन मंडल में, क्षोभ मंडल में। आपने सुना होगा वायुमंडल के पांच, वायु, वातावरण को, वायुमंडल को पांच स्तर में बांटा गया है, जिसमें से इन चारों मंडल है, एक छूटा हुआ है, उसमें से ओजोन परत किसमें पाई जाती है? चलो इस सवाल का जवाब देते जाओ, क्या हो जाएगा। आपको पता होगा कि हमारे यहाँ वायुमंडल को पांच स्तर पे बांटा गया है, ऐसे ऐसे तीन लेयर, एक दो तीन चार, ये ऊपर सारा पांचवा लेयर है, तो ये पांच लेयर है। चलिए उसमें से किस लेयर में पाया जाता है समताप मंडल, sorry ozone layer. Ozone layer किसमें पाया जाता है दोस्त? तो इस सवाल का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, समताप मंडल, जो कि क्षोभ मंडल के बाद आता है। यह है पहला क्षोभ मंडल और यह है आपका समताप मंडल, जिसको हम लोग स्ट्रेटोस्फीयर भी बोलते हैं। स्ट्रेटोस्फीयर इंग्लिश में बोले तो समताप मंडल। इसी में पाया जाता है आपका ओजोन लेयर पाया जाता है। इसी में क्या पाया जाता है आपका ओजोन लेयर, क्योंकि ये जो है, और साथ ही साथ याद रखना इस मंडल में मौसमी घटना नहीं होती है। मौसमी घटना, एक सवाल इससे और बनेगा, इसमें मौसमी घटना नहीं होती है, मौसम इसमें नहीं होता, ना बिजली कड़कती है, ना ही बारिश होती है, ना आंधी चलती है, ना हवा चलती है, कुछ नहीं चलती है, एकदम ये शांत रहती है। इसीलिए इसमें उड़ाया जाता है हमारा हवाई जहाज। तो हवाई जहाज उड़ाने के लिए कौन से मंडल का इस्तेमाल किया जाता है? समताप मंडल का। इसी मंडल में हवाई जहाज उड़ाया जाता है, इसमें नहीं, इस वाले मंडल में, क्योंकि यहाँ पर कोई भी मौसमी घटना नहीं होती, यहाँ एकदम शांति रहती है, एकदम शांति। जितना भी बादल गरजना है, बादल टहकना है, बिजली बरसना है, पानी बरसना है, सब के सब आंधी तूफान जो भी है सब ये क्षोभ मंडल में होती है। समताप मंडल एकदम शांत, इसी में पाया जाता है ओजोन लेयर और हमारे ये उड़ते हैं हवाई जहाज। अगला सवाल है हमारा चौबीसवां नंबर सवाल, किस संधि से प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था? यानी कौन सी संधि के बाद फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है वो समाप्त हुआ था 1914 से 1918 वाला? ताशकंद की संधि, वर्साय की संधि, तिलिकिट की संधि या बर्लिन की संधि? किसी को याद है बताओ, किस संधि से प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था? चलो बताओ तो क्या हो जाएगा। हाँ एकदम सही उत्तर आ रहा है ऑप्शन नंबर बी, वर्साय की संधि के तहत प्रथम विश्व युद्ध को क्या कर दिया गया था? समाप्त कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट सवाल, पच्चीसवां नंबर सवाल है हमारा, रूसी क्रांति, रूस की क्रांति किस वर्ष हुई थी? पांच में, 1911 में, 1917 में, उन्नीस सौ उनतीस में। कि आपको पता होना चाहिए कि रूसी क्रांति जो है किस वर्ष हुई थी बच्चा? तो इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर क्या होगा? एकदम जवाब दो, कमेंट को एकदम नहीं, एकदम आलसी मत बनो, सभी लोग कमेंट का रिप्लाई करेंगे, सॉरी कमेंट लोग, सभी लोग आंसर का क्वेश्चन का जवाब देंगे, सॉरी क्वेश्चन का जवाब देंगे आंसर में।
ऑप्शन आप लोग लिखती है फटाफट, नंबर देख के जब भी लिखना ऑप्शन लिखना। तो इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 1917। 1917 में रूस की क्रांति हुई थी। कब हुई थी? 1917 में। चलिए अगला सवाल हमारा 26वां नंबर सवाल, भगत सिंह राजगुरु, अगला सवाल है भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को, भगत सिंह राजगुरु और सुखदेव को प्रतिवर्ष भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को श्रद्धांजलि देने के लिए प्रतिवर्ष शहीद दिवस कब मनाया जाता है? 23 मार्च, 23 अप्रैल, 23 फरवरी, 23 मई। चलो बताओ, भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को किस दिन फांसी दी गई थी? एक दिन तय डेट से एक दिन पहले ही दी गई थी, आपको पता होगा। कब दी गई थी? सही सही उत्तर दो, क्या हो जाएगा इसका? अरे सही सही एकदम सही सही कमेंट में उत्तर देना इसका क्या हो जाएगा। तो दोस्त इस सवाल का जो सही उत्तर हो जाएगा आपका 26 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर, न बी होगा न सी होगा न डी होगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 23 मार्च। क्या 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। एक दिन और मनाया जाता है 30 जनवरी को, जिस दिन गांधी जी मरे थे। अगला सवाल है आपका, भारत के 15वें राष्ट्रपति कौन है? भारत के 15वें राष्ट्रपति कौन है? चलिए कौन? भारत, भारत के 15वें राष्ट्रपति कौन है बाबू? रामनाथ कोविंद, प्रणब मुखर्जी, द्रौपदी मुर्मू या फिर इनमें से कोई नहीं। भारत के 15वें राष्ट्रपति कौन है हमारे? चलिए इस सवाल का सही जवाब दे दो। रामनाथ कोविंद, प्रणब मुखर्जी, द्रौपदी मुर्मू, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा दोस्त? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? हाँ एकदम सही उत्तर जवाब देते जाओ, कमेंट बॉक्स को छोड़ो नहीं, एकदम कमेंट बॉक्स को भर दो, एकदम पूरी तरह से भर दो। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और, और वीडियो को शेयर करते चलना है एकदम फटाफट। क्या हो जाएगा इसका उत्तर सही? ऑप्शन नंबर बी ना बुआ ना, ऑप्शन नंबर ए ये भी नहीं, ऑप्शन नंबर सी द्रौपदी मुर्मू, वर्तमान की यही है ना, पंद्रहवीं ये है, प्रणब मुखर्जी हमारे तेरहवें राष्ट्रपति और रामनाथ कोविंद चौदहवें राष्ट्रपति है, चौदहवें नंबर के। चलिए अगला सवाल अट्ठाईसवां नंबर, राष्ट्रपति पे महाभियोग की पहल की जा सकती है। महाभियोग मान के चलिए हमको राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाना है, यह प्रक्रिया हमने कहां से ली है? यूएसए से ली है। पद कहां से लिया है? तो हमने ब्रिटेन से लिया है। तो हमको महाभियोग लगाना है तो कहां जाके, कहां जाएंगे? लोकसभा में जाएंगे, राज्यसभा में जाएंगे, या फिर दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन होगा उसमें जाएंगे, या फिर हम किसी भी सदन में जाके अपील कर सकते हैं, महाभियोग लगा सकते हैं किसी भी सदन में। आपके सामने जवाब सवाल है, आप इसका जवाब दे दीजिए। 28 नंबर का क्या हो जाएगा? 28 नंबर का क्या हो जाएगा दोस्त? क्या हो जाएगा? हाँ हाँ, बहुत ही बाल बाल, हाँ बाल क्या करे बच्चा, बाल ही है तो इसको संभालना तो पड़ेगा ना। 28 नंबर, आ, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर डी, संसद के किसी भी सदन में जाकर हम क्या कर सकते हैं, इसको पेश कर सकते हैं। चलिए अगला सवाल है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, उनतीसवां नंबर, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस, इंटरनेशनल डांस डे जो है कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपका 28 अप्रैल, 29 अप्रैल, 27 अप्रैल, 30 अप्रैल। ये अभी लेटेस्ट में मनाया गया, लेटेस्ट है ये, अभी फिलहाल में अप्रैल ही भी था, अप्रैल में ही मनाया गया था इंटरनेशनल डांस डे। किस दिन मनाया गया? चलो सवाल का जवाब दो कमेंट बॉक्स में फटाफट। क्या हो जाएगा प्यारे दोस्त? बहुत ही बड़े, एकदम सही उत्तर हो जाएगा option number 29 April. Option number B is the right answer. 28 नहीं होगा, 28 अप्रैल नहीं होगा, 29 अप्रैल को यह मनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का अंतिम और आखिरी सवाल, 30 नंबर, अर्जुन वाजपेयी, अर्जुन वाजपेयी इनमें से किस पर्वत शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय व्यक्ति बन गए? यानी अर्जुन वाजपेयी ने एक कारनामा करके दिखाया है कि एक पर्वत पे चढ़े हैं वो, और वो पहले भारतीय बने हैं जिस पर इन्होंने ये पर्वत पे चढ़ा। वो हाल ही में ये कारनामा इन्होंने किया है, वो कारनामा किया है इन्होंने 17 अप्रैल 2023 को चढ़े हैं, जिसकी ऊंचाई जो है वो हो जाएगी, ऊंचाई बाद में बताएंगे, पहले ऑप्शन बताइए क्या होगा। Mount Annapurna, Mount Manaslu, Mount Makalu, Mount Lhotse, Lhotse। क्या हो जाएगा दोस्तों? इस सवाल का उत्तर दो कमेंट बॉक्स में। आखिरी सवाल है, फिर हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में, तो जवाब तो देना पड़ेगा सबको। आखिरी सवाल का जवाब देकर जाइए। क्या हो जाएगा प्यारे दोस्त? Option number, option number, option number B नहीं, ऑप्शन नंबर सी नहीं, डी नहीं, ए, माउंट अन्नपूर्ण। ये माउंट जो है ये विश्व का दसवां सबसे बड़ा माउंट माउंट माउंटेन है, जिस पर चढ़ाई की है पहले भारतीय, पहले हिंदुस्तानी ने, जिसका नाम है अर्जुन वाजपेयी। ये फिलहाल की ये घटना है। इसकी ऊंचाई की बात करें तो ये आठ हजार इक्यानवे मीटर की ऊंचाई है इसकी।
चलिए आज के लिए हम लोग अपने क्लास को समाप्त करते हैं और आज के लिए हमारे क्लास की समाप्ति होती है। आप सभी को धन्यवाद क्लासेस ज्वाइन करने के लिए। आप सभी को जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। और साथ ही साथ एक बात आप लोग ध्यान से सुनिए, हमारे टीम के द्वारा एक बैच लाया गया है, उम्मीद बैच 2.0, जिसको आप लोगों paramedical के एग्जाम के लिए लाया गया है। paramedical बैच यानी paramedical के एग्जाम जितने भी बच्चे तैयारी करना चाहते हैं वो हमारे NEW Batch में आइए, paramedical उम्मीद बैच में जुड़िए। अगर आपको हमारे बैच लेना है तो आप हमारे ऑफिशियल नंबर जो, अ, वीडियो के डिस-, अ, डिस्क्रिप्शन में दिया होगा और ऐप का लिंक भी दिया होगा, उसके थ्रू भी जाकर आप उसको बाई कर सकते हैं कोर्स को। तो आइए 2023 के एग्जाम की तैयारी करते हैं, बहुत ही कम समय बचा है। जिन सभी बच्चों को तैयारी करनी है आइए हम लोग तैयारी करते हैं मिलजुल कर। चलिए आप सभी को धन्यवाद, फिर मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में। सभी को जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।